हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Forgotten History of India में। बहुत अरसे से मेरी दिली इच्छा थी कि आपको एक वो कहानी पढ़ के सुनाऊं जो कहानी शायद मैंने कभी थर्ड या फोर्थ स्टैंडर्ड में अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक के अंदर पढ़ी थी और जिसका नाम था हार की जीत। अब वो कहानी शायद मुझे बचपन में उतनी समझ नहीं आई जितनी बाद में समझ आई, बट वो कहानी मेरे दिल और दिमाग पर आज भी छाई हुई है। तो चलिए भाई, वही कहानी मैं आपके लिए एक बार फिर से लेकर आ रहा हूँ। मेरा नाम समरजीत सिंह है। अगर आप ऐसी ही और भी कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो आप प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैंने एक छोटा सा प्रयास करना प्रारंभ किया है जिसके अंदर मैं मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित बहुत सारी कहानियाँ और उसके अतिरिक्त और भी बहुत सारी कहानियाँ आपके लिए लेकर आऊँगा। तो चलिए भाई, आज शुरू करते हैं अपनी एक और कहानी जिसका नाम है हार की जीत। जैसे एक माँ अपने बेटे, साहूकार अपने देनदार और किसान अपने लहलहाते खेत देकर जो आनंद प्राप्त करता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। भगवत भजन से जो समय बचता वह घोड़े को ही अर्पण हो जाता। वह घोड़ा बड़ा सुंदर, बड़ा बलवान था। उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते, अपने हाथ से खरहरा करते, खुद दाना खिलाते और देख देख कर बहुत प्रसन्न होते। ऐसी लगन, ऐसा प्यार, ऐसा स्नेह कोई सच्चा प्रेमी अपने प्यार को भी ना करता होगा। उन्होंने अपना सब कुछ छोड़ दिया, रुपया, माल, असबाब, जमीन, यहाँ तक कि नागरिक जीवन से भी घृणा थी। अब गांव से बाहर एक छोटे मंदिर में रहते, भगवान का भजन करते थे, परंतु सलमान से बिछुड़ने की वेदना उनके लिए बड़ी असहनीय थी। मैं इसके बिना ना रह सकूंगा, ऐसी भ्रांति उन्हें हो गई थी और वे उसकी चाल पर लट्टू भी थे। कहते, ऐसे चलता है जैसे मोर घन घटा को देखकर नाच रहा हो। गांव के लोग इस प्रेम को देखकर चकित होते थे, कभी-कभी कनखियों से भी इशारे करते, परंतु बाबा भारती को इसकी परवाह ना थी। जब तक संध्या समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर न लगा लेते, उन्हें चैन न आता। खड़क सिंह उस इलाके का एक प्रसिद्ध डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। होते होते सुल्तान की कीर्ति उसके भी कानों तक पहुंची। उसका हृदय भी उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुंचा और नमस्कार करके बैठ गया। बाबा भारती ने पूछा, कहो खड़क सिंह, क्या हाल है? खड़क सिंह ने सर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है मालिक। बाबा भारती ने फिर पूछा, कहो इधर कैसे आए? सुल्तान की चाह खींच लाई। बड़ा विचित्र जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे, बाबा भारती ने कहा। मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है, उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी बेटा। कहते हैं देखने में भी बहुत सुंदर है बाबा। बाबा भारती बोले, क्या कहना, जो एक बार उसे देख ले उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है। बहुत दिनों से अभिलाषा थी बाबा, किंतु आज उपस्थित हो चुका।
बाबा और खड़क सिंह दोनों अस्तबल में पहुँचे। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। उसने सैकड़ों घोड़े देखे, परंतु ऐसा बांका घोड़ा उसकी आँखों से कभी ना गुजरा। सोचने लगा, अरे तो भाग्य की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। इस साधु को ऐसी चीजों से क्या लाभ। कुछ देर तक आश्चर्य से चुपचाप खड़ा रहा। उसके पश्चात हृदय में उसके हलचल होनी प्रारंभ हुई। बालकों की सी अधीरता से बोला, परंतु बाबा जी इसकी चाल न देखी तो क्या देखा। बाबा जी भी ठहरे मनुष्य, अपनी वस्तु की प्रशंसा देखकर दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका भी हृदय अधीर हुए जा रहा था। घोड़े को खोलकर बाहर लाए, उसकी पीठ पर हाथ फिराने लगे, एकाएक उचककर सवार हो गए। घोड़ा वायु वेग से उड़ने लगा। उसकी चाल देखकर, उसकी गति देखकर खड़क सिंह के हृदय पर सांप लौट गया। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर अपना अधिकार समझता था। उसके पास बाहुबल और आदमी भी थे। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी ये घोड़ा आपके पास न रहने दूँगा। बाबा भारती डर गए। अब उन्हें रातों की नींद न आती थी। सारी सारी रात अस्तबल की रखवाली में काटने लगे। प्रतिक्षण खड़क सिंह का भय लगा रहता, परंतु कई मास बीत गए और वह ना आया। यहाँ तक कि बाबा भारती कुछ लापरवाह हो गए और इस भय को स्वप्न के भय की तरह मिथ्या समझने लगे। संध्या का समय था। बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे। इस समय उनकी आँखों में चमक और मुख पर प्रसन्नता थी। कभी घोड़े के शरीर को देखते, कभी उसके रंग को, और कभी मन में फूले ना समाते। सहसा एक आवाज आई, ओ बाबा, ओ बाबा, इस कंगले की भी सुनते जाओ। आवाज में करुणा थी। बाबा ने घोड़े को रोक लिया। देखा एक अपाहिज वृक्ष की छाया में पड़ा करा रहा है। बाबा बोले, कहो भाई, तुम्हें क्या कष्ट है बेटा? अपाहिज ने हाथ जोड़कर कहा, बाबा दुखियारा हूँ, मुझ पर दया करो। रामवाला यहाँ से तीन मील दूर है, मुझे वहाँ जाना है। घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा। बाबा ने पूछा, वहाँ तुम्हारा कौन है? दुर्गादत्त वैद्य का नाम सुना है आपने? मैं उनका सौतेला भाई हूँ। बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर सवार किया और स्वयं उसकी लगाम लेकर धीरे धीरे चलने लगे। सहसा उन्हें एक झटका सा लगा और लगाम हाथ से छूट गई। उनके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा जब उन्होंने देखा कि अपाहिज घोड़े की पीठ पर तन कर बैठा और घोड़े को दौड़ाए लिए जा रहा है। उनके मुख से भय, विस्मय और निराशा से मिली हुई एक चीख निकली। वह अपाहिज डाकू खड़क सिंह था। बाबा भारती कुछ देर तक चुप रहे। कुछ समय पश्चात कुछ निश्चय करके पूरे बल से चिल्लाकर बोले, अरे जरा ठहरो। खड़क सिंह ने वह आवाज सुनकर घोड़ा रोक लिया। उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, बाबा जी अब ये घोड़ा ना दूँगा।
परंतु एक बात सुनते जाओ, बाबा भारती ने कहा। खड़क सिंह ठहर गया। बाबा भारती ने निकट जाकर उसकी ओर आँखों से ऐसे देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है और कहा, यह घोड़ा अब तुम्हारा हो चुका है, मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए ना कहूँगा। परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ, इसे अस्वीकार ना करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। बाबा जी, आज्ञा कीजिए, मैं आपका दास हूँ, केवल यह घोड़ा ना दूँगा। अब घोड़े का नाम भी ना लो, मैं तुम्हें इस विषय में कुछ ना कहूँगा। मेरी प्रार्थना केवल यह है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना। खड़क सिंह का मुँह आश्चर्य से खुला रह गया। उसका विचार था कि इस घोड़े को लेकर यहाँ से भागना पड़ेगा, परंतु बाबा ने स्वयं उसे कहा कि यह घटना किसी के सामने प्रकट ना करना। इससे क्या प्रयोजन सिद्ध हो सकता है? खड़क सिंह ने बहुत सोचा, बहुत सिर मारा, परंतु कुछ समझ ना सका। हारकर उसने अपनी आँखें बाबा की, भारती के मुख पर गड़ा दी और पूछा, बाबा, इसमें आपको क्या डर? बाबा भारती ने उत्तर दिया, लोगों को यदि इस घटना का पता लग गया तो वे शायद किसी गरीब पर पुनः विश्वास ना करेंगे। और ये कहते कहते उन्होंने सुल्तान की तरफ़ से ऐसे मुँह मोड़ लिया जैसे कि उससे कोई संबंध ना हो। बाबा भारती चले गए, परंतु उनके शब्द खड़क सिंह के कानों में इस प्रकार गूंजते रहे। सोचता था, कैसे ऊँचे विचार, कैसा पवित्र भाव। उन्हें इस घोड़े से प्रेम था, इसे देखकर उनका मुख फूल की तरह खिल जाता था। कहते थे, इसके बिना ना रह पाऊँगा, इसकी रखवाली में कई रात ना सोए, भजन भक्ति ना कर सिर्फ़ रखवाली करते थे। और देखो, आज उनके मुख पर दुख की एक रेखा ना थी। उन्हें केवल ये ख्याल था कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना ना छोड़ दें। उन्होंने अपने निज की हानि को मनुष्यत्व की हानि पर न्यौछावर कर दिया। ऐसा मनुष्य मनुष्य नहीं, देवता है। रात के अंधकार में खड़क सिंह बाबा भारती के मंदिर पहुँचा। चारों ओर सन्नाटा। आकाश पर तारे टिमटिमा रहे थे। थोड़ी दूर पर गाँव के कुत्ते भौंक रहे थे। मंदिर के अंदर कोई शब्द सुनाई न देता। खड़क सिंह सुल्तान की बाग पकड़े हुए था। वह धीरे धीरे अस्तबल के फाटक पर पहुँचा। फाटक किसी वियोगी की आँखों की तरह चौपट खुला था। किसी समय वहाँ बाबा भारती स्वयं लाठी लेकर पहरा देते थे। उन्हें किसी चोरी का भय, किसी डाके का भय रहा करता था, किंतु आज न किसी चोरी का भय, न किसी डाके का भय। हानि ने उन्हें हानि की तरफ़ से बेपरवाह कर दिया। खड़क सिंह ने आगे चलकर सुल्तान को उसके स्थान पर बाँध दिया और बाहर निकलकर सावधानी से फाटक बंद कर दिया। इस समय उसकी आँखों में नेकी के आँसू थे। अंधकार में रात्रि ने तीसरा पहर समाप्त किया और जैसे ही चौथा पहर प्रारंभ हुआ, बाबा भारती ने अपनी कुटिया से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया। उसके पश्चात इस प्रकार जैसे कोई स्वप्न में चल रहे हों, उनके पाँव अस्तबल की ओर मुड़े। परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई, साथ ही घोर निराशा ने पांवों को मन भर भारी कर दिया। वे वहीं रुक गए। घोड़े ने अपने स्वामी के पांवों की चापों को पहचान लिया और ज़ोर से हिनहिनाया। अब बाबा भारती दौड़ते हुए अंदर घुसे और अपने घोड़े के गले से लिपटकर इस प्रकार रोने लगे जैसे बिछड़ा हुआ पिता चिरकाल के बाद पुत्र से मिलकर रोता है।
बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते बार बार उसके मुंह पर थपकियां देते और कहते थे कि अब कोई गरीब की सहायता से मुंह न मोड़ेगा। थोड़ी देर बाद जब वे अस्तबल से बाहर निकले तो उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वे आंसू उसी भूमि पर ठीक उसी जगह गिर रहे थे जहां बाहर निकलने के बाद खड़क सिंह खड़ा रोया था। दोनों के आंसुओं को उसी भूमि की मिट्टी पर परस्पर मिलाप हो गया। तो ये वो कहानी थी हार की जीत। आप बताइएगा आपको कैसी लगी। ये कहानी मैं बचपन से पढ़ता आ रहा हूँ। अगर आपको पसंद आए तो please like, share and subscribe. तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। Have a great day. Bye bye. Thank you.